नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम निधि है। दोस्तों, online violence, online hacking, online abuse, ये सारी टर्म्स हमने सुनी हैं जिसको लेके कुछ कानून भी हैं, स्पेशली अगर हम महिलाओं के परिप्रेक्ष्य में बात करें। एक नई टर्म आजकल सामने आ रही है which is called doxxing. क्या है ये Doxxing और किस तरह से हमारा पूरा डेटा जो है वो एक्सपोज रहता है Online और इससे कैसे हम बच सकते हैं, इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। हुआ ये है कि हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट ने एक जजमेंट के दौरान एक केस था जहां पे एक महिला की प्राइवेट एंड पर्सनल इंफॉर्मेशन जो थी वो पब्लिक प्लेटफॉर्म पर डाल दी गई थी, जिसके बाद उन्होंने जो पब्लिक प्लेटफॉर्म था which is the social media, जिसमें ट्विटर एक्स जो है वहाँ पर इंफॉर्मेशन थी और दिल्ली हाई कोर्ट ने कहा कि आप इसको रिमूव कर दीजिए, लेकिन ये Doxxing कैटेगरी में नहीं आता। ये जो केस था particular, it was not the case of doxxing. तो एग्जैक्टली Doxxing क्या होता है ये आज हम समझने का प्रयास करेंगे। शुरुआत करते हैं with the news. What is doxxing? Can you get arrested for it in India? क्या भारत में हम इसके लिए कोई, हमारे पास कोई कानून है, क्या इसमें अरेस्टिंग हो सकती है, और अगर ऐसा हमारे साथ हो जाता है तो हम क्या कर सकते हैं, क्या हमारे पास इसके सॉल्यूशंस हैं, ये हम आज डिस्कस करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं with the news. So Delhi high court ने रिसेंटली ऑर्डर किया सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स को कि वो एक कंटेंट जो रिवील कर रहा था प्राइवेट और प्रोफेशनल डिटेल्स एक महिला की, उसको हटा दे, उसको रिमूव कर दे। लेकिन साथ में ये भी रूल किया कि जो केस है it was not related to doxxing as the information was available public, मतलब ये जो इंफॉर्मेशन थी ऑलरेडी पब्लिक थी, तो ये Doxxing की कैटेगरी में नहीं आएगा। तो एक्चुअली Doxxing है क्या? तो ये जो वर्ड Doxxing है ना, ये डिराइव हुआ है from the phrase dropping documents. Doxxing एक नया शब्द है और इसका जो ओरिजिनेशन है, ओरिजिनेट ये हुआ है, वो हुआ है from a spelling alteration of abbreviations docs for documents. कई बार आपने देखा होगा ना, डॉक्यूमेंट्स के लिए आप इस तरह से भी लिख देते हैं, यहां से ये शब्द निकल कर आया है। And it basically refers to कि कंपाइल uh, करना और रिलीज कर देना एक डोजियर, एक पूरा डॉक्यूमेंट चीज, मतलब dossier of personal information on someone, किसी भी व्यक्ति की पर्सनल इंफॉर्मेशन को ड्रॉप डाउन कर देना इंटरनेट पर, पब्लिक कर देना, ठीक है। एसेंशियली Doxxing जो है is revealing and publicising the records of any individual, किसी व्यक्ति के रिकॉर्ड्स को रिवील करना और उनको पब्लिक प्लेटफॉर्म पर डाल देना, पब्लिसाइज कर देना, ये है Doxxing। जो कि ऐसे डॉक्यूमेंट्स किस डॉक्यूमेंट को पब्लिक किया जा रहा है, किस डॉक्यूमेंट को रिवील किया जा रहा है? ऐसे डॉक्यूमेंट जो पहले प्राइवेट थे या फिर उनको ऑब्टेन करना मुश्किल था। तो इन दिस पर्टिकुलर केस जहां पर दिल्ली हाई कोर्ट ने ये कहा है कि Doxxing का केस नहीं है, यहाँ पर ये इंफॉर्मेशन जो थी प्राइवेट और प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन ऑलरेडी पब्लिक थी, इसीलिए इसको Doxxing के अंडर कैटेगराइज नहीं किया गया। ठीक है, ये जो वर्ड है इसको पॉपुलराइज किया गया है by the hacker collective Anonymous. Now इसमें क्या क्या इन डॉक्यूमेंट्स हो सकते हैं, क्या इंफॉर्मेशन हो सकती है? तो it basically includes sharing of phone numbers, home addresses, identification numbers, या फिर कोई भी सेंसिटिव या कोई ऐसी प्राइवेट इंफॉर्मेशन जो पहले प्राइवेट थी उसको पब्लिक प्लेटफॉर्म पे डाल दिया, जैसे पर्सनल फोटोज, जिससे जो विक्टिम है जिसकी डिटेल्स पब्लिक आई हैं वो आइडेंटिफाई हो सके और वो एक्सपोज हो सकता है टू फर्दर हरासमेंट, ह्यूमिलिएशन या फिर द रियल लाइफ थ्रेट्स जिसमें स्टॉकिंग और अनवांटेड इनकाउंटर्स भी आ जाते हैं इन पर्सन, मतलब लोग पीछे पड़ जाते हैं, इस तरह की चीजें भी हो सकती हैं। This entire thing is what doxing is all about. ठीक है, अब इसमें क्या होता है, इससे कैसे बचा जा सकता है, भारत में क्या कानून है इस संबंध में, इन सब चीज़ों के बारे में डिस्कस करते हैं। बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन है दोस्तों। This is my Telegram channel जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं for all my class update schedules and PDFs. Unacademy offline centres पर बैचेस हमारे शुरू हो जाएंगे नाइनटीन्थ अप्रैल से करोल बाग सेंटर में। दिल्ली में हमारे दो सेंटर्स हैं which are in Karol Bagh and Mukherjee Nagar. तो यहाँ पर अगर एक you know description box में एक फॉर्म दिया है, उस फॉर्म को आप फिल करते हैं, एजुकेटर कोड निधि ढाका आप यूज़ करते हैं वहाँ पर, तो और आप दिल्ली सेंटर चले जाते हैं, प्रयागराज सेंटर चले जाते हैं, तो आपको ये बेनिफिट मिल जाता है थर्टी फाइव परसेंट तक के डिस्काउंट का। कोई भी जानकारी के लिए आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं या फिर आप गिवन नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं। इसी तरह से यूपी में प्रयागराज में हमारा एक सेंटर है जहां पर बैचेस जो हैं बाईस अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। यहाँ आपको ऑफर प्राइस मिल रहा है क्योंकि नया सेंटर है। यहाँ आपको मैं बता दूं कि यूपी एससी के साथ साथ यूपी पीसीएस की तैयारी भी कराई जा रही है, जो कि बहुत ही नॉमिनल फीस पर कराई जा रही है। अभी जाकर एनरोल कर लीजिए या फिर इन नंबर्स पर कॉल करके आप ज़्यादा जानकारी अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, और you can leave a message on my Telegram channel also. Now what are the advantages ma'am, क्यों करें हम ज्वाइन Offline सेंटर्स? देखो बहुत सारे एडवांटेज हैं, जैसे कि आपके कोर्स जब आपको कराया जा रहा है तो आपको कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज कराई जा रही है जीएस की। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड सी सैट और you know essay writing की क्लास क्लासेस मिलती हैं। कई बार ऐसा होता है कि सी सैट और एसे राइटिंग ना छूट जाता है, इग्नोर कर देते हैं, they are very very important. इसके अलावा आपको current affairs कवरेज मिल रही है थ्री सिक्सटी डिग्री। कैसे? एक मंथली मैगजीन के द्वारा जो हम आपको प्रोवाइड करेंगे। एजुकेटर्स के साथ आपका रेगुलर इंटरेक्शन होता है। यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज की चिंता करने की जरूरत भी नहीं है क्योंकि चालीस से ज़्यादा सेक्शनल और फुल लेंथ टेस्ट आपको यहाँ मिल रहे हैं प्रीलिम्स और मेंस के एग्जाम्स के लिए। और साथ ही आपको यहाँ मिलती है one on one mentorship and doubt solving also. तो go now, visit the centres and enrol for the courses.
नाउ मेथड्स क्या है Doxxing के और इसको कैसे रोका जा सकता है? तो डॉक्सर्स क्या करते हैं, Doxxing जो कर रहा है उसको डॉक्सर बोल रहे हैं, डॉक्सर हैं वो। तो डॉक्सर्स क्या करते हैं कि हमारी जो इन्फॉर्मेशन है वो कलेक्ट करते हैं through IP addresses, social media profiles, मतलब nothing is safe that ways. या फिर वो ब्रोकर से डेटा खरीद लेते हैं, या फिशिंग कैंपेन्स के थ्रू जो you know malicious activities के लिए होते हैं उनके थ्रू ले सकते हैं, या फिर ये कई बार जो इंटरनेट ट्रैफिक है उसको भी इंटरसेप्ट कर सकते हैं। अगर ऐसा कुछ हो जाए तो ऐसी केस में हमें रिपोर्ट करना चाहिए पुलिस को, and we should document the evidence to report it to the police also, या साइबर क्राइम ऑफिशियल्स को, या फिर जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर ये हो रहा है, चाहे वो फेसबुक हो या एक्स हो या कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, उनको हम इसके बारे में बता सकते हैं, उनको भी हम कंप्लेन कर सकते हैं। नाउ यहाँ पर फेसबुक ने क्या कहा है उसके बारे में जान लेते हैं। तो फेसबुक की जो पेरेंट कंपनी है मेटा, वो Doxxing टर्म तो यूज़ नहीं करती हैं अपने प्राइवेसी वायलेशन पॉलिसी में, बट ये कहा गया है कि वो कंसिडर करेंगे किसी व्यक्ति को शेयरिंग पर्सनली आइडेंटिफाइड इंफॉर्मेशन, मतलब इसको वायलेशन माना जाएगा इसके कम्युनिटी स्टैंडर्ड्स का। ठीक है, किसी व्यक्ति की इंफॉर्मेशन अगर आप शेयर कर रहे हैं तो ये वायलेशन होगा इनकी कम्युनिटी का। ट्विटर में क्या कहा गया, ट्विटर यानी एक्स से क्या कहा है, तो ट्विटर बेसिकली या एक्स अलाउ करता है यूजर्स को कि वो रिपोर्ट करे Doxxing के बारे में, और अगर किसी व्यक्ति के अगेंस्ट पहला वायलेशन आता है तो कि भाई वो व्यक्ति ऐसा कर रहा है, तो उस व्यक्ति का अकाउंट लॉक हो जाएगा और उसको वो इन्फॉर्मेशन रिमूव करने के लिए कहा जाएगा। ठीक है, जो भी मीडिया होगी, जो भी इंफॉर्मेशन होगी। अगर सेकेंड वायलेशन होता है किसी के द्वारा, कोई दूसरी बार ऐसा करता है, तो ऐसे में परमानेंट सस्पेंशन हो जाएगा उसके अकाउंट का, और वो जो अकाउंट्स जो हैं, जो डिवोटेड हैं to disseminating somebody's live location, ये ऑटोमेटिकली सस्पेंड कर दिए जाते हैं बाय एक्स। क्या भारत में इसके संबंध में कोई कानून है? जी नहीं, कोई भी कानून फिलहाल इस तरह का हमारे देश में नहीं है जो प्रिवेंट करे या पनिश करे Doxxing को डायरेक्टली इन इंडिया। लेकिन कुछ कानून है इससे संबंधित, या इस तरह की जो इन्फॉर्मेशन अगर जा रही है पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उसको चेक करने के लिए कुछ कानून है। जैसे वॉयरिज्म को लेकर एक कानून है, सेक्शन थ्री फोर्टी फिफ्टी फोर सी है आईपीसी का एंड आईटी एक्ट का। या फिर वॉयरिज्म बेसिकली होता है कि आप छुप कर किसी की प्राइवेट चीज़ों को रिकॉर्ड कर रहे हैं, देख रहे हैं, ठीक है, या फिर डाइवल्ज कर रहे हैं सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट को, वो निकाल रहे हैं, दिखा रहे हैं सबको, है ना, इस तरह का आईटी एक्ट में है। उसके अलावा ऑब्सीन कंटेंट के अगेंस्ट भी कानून है, सेक्शन 292 आईपीसी। डिफेमेशन को लेकर भी है, मतलब किसी व्यक्ति को आप डिफेम कर रहे हैं Online तो उसके लिए भी कानून है, सजा के प्रावधान है यहाँ पर section 499 IPC. And there is a law against online stalking also in India, section 354 D IPC. ठीक है, तो ये कानून है जो डायरेक्टली Doxxing को तो नहीं प्रिवेंट करते या पनिश करते, बट इनडायरेक्टली इन कानूनों के अंदर व्यक्ति को सजा मिल सकती है। तो ऐसे में कोई व्यक्ति, कोई केस होता है ग्रीव किसी व्यक्ति का जो Doxxing से ग्रस्त है, उसके साथ ऐसा कुछ हुआ है, तो वो क्या करे, वो रजिस्टर करे कंप्लेंट को अपने nearest cyber crime police station में, या फिर रजिस्टर करे एक online complaint on cyber crime dot G O V dot in anonymously, या फिर वो रिपोर्ट कर सकता है इसके बारे में अपने सोशल मीडिया अकाउंट के हेल्प सेंटर पर भी। भारत में आप ये कर सकते हैं, ठीक है ना। अब क्वेश्चन उठता है क्या महिलाएँ ज़्यादा अफेक्टेड हैं इस तरह के जो क्राइम्स हैं, जो Online वायलेंस है उसके अगेंस्ट, या other than men, compare to men. तो यहाँ पे एक 2020 की रिपोर्ट है यूएन विमेन के यूएन की, जिसमें बताया गया है कि विमेन फोकसिंग, ये रिपोर्ट जो है UN women it focuses on, तो यहाँ एक 2020 की रिपोर्ट है बाय यूएन विमेन जो फोकस करती है India, Malaysia, Pakistan, Philippines and South Korea पर। और इसमें पता लगा है, इस रिपोर्ट के अंदर ये कहा गया है कि महिला एक्सपीरियंस करती हैं अलग अलग फॉर्म्स के Online violences simultaneously, such as trolling की जाती है, doxxing, social media hacks etcetera. मतलब trust me, being a female educator, I feel yes, personally I can say कि this happens, this happens. Being there on this uh, like online platform from for like good number of years now, I can say this with my personal experience that female do, you know, face a lot of this kind of things when you're there on the these public platforms. एक और रिपोर्ट जो कि 2020 ग्लोबल रिपोर्ट है, ये भी द इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की, उसके अकॉर्डिंग भी जो Online वायलेंस है अगेंस्ट विमेन वो बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है in all the 51 countries surveyed. ना अगर हम आंकड़ों की बात करें तो 45% जनरेशन जेड या जेन जी और मिलेनियल विमेन जो हैं, they report being affected compare to 31% of generation X women and baby boomers. तो अब ये क्या है मैम, जेन जी इस आज वाली जनरेशन जो आजकल है जनरेशन, मतलब it is like late nineties के बाद वाली जनरेशन, 2000 के बाद वाली जनरेशन है। मिलेनियल इज बेसिकली ये जनरेशन हो गई जो नाइन्टीज़ से पहले वाली जनरेशन है, एटीज़ नाइन्टीज़ वाली जनरेशन है। वहीं जेन, जनरेशन एक्स की हम बात करें तो it is like seventies eighties वाली जनरेशन हो गई, सिक्सटी सेवेंटी एटीज़ वाली। Baby boomers are the older generation जो फोर्टीज़, नाइनटीन फोर्टी, फिफ्टी, सिक्सटीज़ में बॉर्न है, उन महिलाओं के कंपैरिजन में, ठीक है। वहीं 85% जो महिलाएँ सर्वे की गई in the overall report, they they have witness online violation, violence against women. तो काफ़ी चौंकाने वाले यहाँ पर आंकड़े हैं और सिचुएशन uh, अच्छी नहीं है, trust me when I say that. मतलब अगर आप हैं तो आप एक्सपोज्ड हैं to all these kind of things, but there are rules, don't be scared, there are laws, if not directly you know correcting और punishing the crime like doxxing, but उससे रिलेटेड जो चीज़ें हो रही हैं उनको कर्ब करने के लिए, उनको पनिश करने के लिए there are laws in India also. So please if you feel any of these things, you know, you are you're part of it or you are victim of any of these things, please go out and speak on your social media handles, to the nearest you know cyber crime units, या जो हमारे जो you know websites हैं वहाँ पर आप मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं, वहाँ पर अपनी कंप्लेंट डाल दीजिए, या nearest police station, that is the safest, whatever suits you. और अगर आप बहुत बड़े नहीं हैं, आप नहीं जा सकते अकेले, तो please talk to somebody in your family who's responsible, who can help you with all these things. Just don't let them go away. चलिए, that was it from my side guys. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications about our latest updates. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.